हे फ्रेंड्स, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel stock market news में। और देखिए, दो दिन के बाद एक फरवरी को देश का बजट पेश होने वाला है और ये जो बजट है ये इस गवर्नमेंट का अंतिम पूर्णकालिक बजट होगा, क्योंकि दो हज़ार चौबीस में इलेक्शन है और इलेक्शन में नई सरकार बनेगी, वो चाहे यही रहे या दूसरी। तो ऐसे में माना जा रहा है कि हमें जो है एक टैक्स स्लैब में बहुत लंबी छूट, एक बड़ी छूट मिल सकती है और ये टैक्स स्लैब बढ़ाया जा सकता है। आम पब्लिक को इससे बहुत उम्मीदें हैं। तो देखिए, जानने की कोशिश करेंगे कि क्या मिल सकता है इस बार इस बजट में, क्या है निर्मला सीतारमण जी के पिटारे में। लेकिन देखिए, जब बात हो रही है पैसा कमाने की और टैक्स बचाने की, तो मैं आपको बताना चाहूँगा भारत पे के ट्वेल्व परसेंट क्लब के बारे में। और ये जो ट्वेल्व परसेंट क्लब है, इसमें देखिए आप पैसे जमा कर सकते हैं। एक हज़ार से लेकर आप दस लाख तक इसमें कितना भी पैसा इन्वेस्ट कर सकते हैं। उस पर आपको ब्याज दर जो मिलती है वो बारह परसेंट की मिलती है। कहीं भी देखिए, किसी बैंक में आप जमा करते हैं तो चार से पाँच परसेंट मिलता है, या हद से हद आप एफ डी कर देते हैं तो सात से आठ परसेंट मिलता है। लेकिन यहाँ आप अगर पैसा जमा करते हैं तो बारह परसेंट का रिटर्न आपको यहाँ मिलता है। साथ ही साथ इसमें आपको कोई टी डी एस वगैरह नहीं देना होता है। ये एक एन बी एफ सी है और आर बी आई से अप्रूव्ड है, तो इसमें कोई डरने वाली बात भी नहीं है। यदि आप ज्वाइन करना चाहते हैं तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है, वहां से आप इसको ज्वाइन कर सकते हैं। इसका एक बेनिफिट ये भी है कि आप अगर लोन लेना चाहते हैं यहाँ से तो लोन भी आपको मिलता है सिर्फ बारह परसेंट से। अदरवाइज आप कहीं बाहर से अगर लोन लेते हैं तो चौदह से पंद्रह परसेंट आपको ब्याज दर देनी होती है यहाँ से। लेकिन इसको ज्वाइन करके आप यहाँ से लोन लेते हैं तो सिर्फ बारह परसेंट पर ही आपको लोन भी मिल सकता है। अब फिर से कर लेते हैं बात बजट की। तो देखिए, देश में महंगाई बढ़ रही है लगातार, तो इस बार जो है आम लोग सरकार से टैक्स छूट में एक आस लगाए बैठे हैं कि यहाँ पर छूट मिलेगी। वैसे इस बारे में अभी तक जो है केंद्र सरकार ने हमेशा कोई भी छूट नहीं दी है और ये कहा गया है कि अगर हम कोई नया टैक्स नहीं लगा रहे हैं तो वो भी एक तरह से छूट ही है, तो ये सरकार की तरफ से बोला जाता है। लेकिन इस बार जो है हमारे एक टैक्स एक्सपर्ट हैं, ये नाम है इनका देवेंद्र कुमार मिश्रा, इनका मानना है कि इस बार सरकार आम लोगों को इसमें राहत ज़रूर देगी, क्योंकि लास्ट बजट है और दो हज़ार चौबीस में इलेक्शन है। साथ ही साथ स्टैंडर्ड डिडक्शन की भी लिमिट बढ़ाई जा सकती है। इसको पचास हज़ार से लेकर जो अभी पचास हज़ार है इसको बढ़ाकर इससे एक लाख तक इसको किया जा सकता है। और देखिए, ये जो हमारे टैक्स एक्सपर्ट हैं इन्होंने बताया है कि पाँच लाख रुपए से छः लाख रुपए तक ये जो टैक्स सीमा हो सकती है इस बार, जो कि पहले ढाई लाख रुपए थी। और जो हमारा पंद्रह लाख वाला जो स्लैब था इसमें पहले तीस परसेंट का टैक्स होता था, इसको घटाकर अब तीस की जगह बीस परसेंट के दायरे में लाया जा सकता है, जो कि एक अच्छा साइन होगा भारतीय इकोनॉमी के लिए, भारतीय share market के लिए। और साथ ही साथ ये जो है पंद्रह लाख की जगह पंद्रह लाख की जगह इसको सत्रह लाख किया जा सकता है। मतलब पंद्रह की जगह जहां पंद्रह पर पहले तीस परसेंट लगता था, तीस परसेंट, इसको अब सत्रह लाख पर और बीस परसेंट कर दिया जा सकता है। तो इस बार ये घोषणाएं हो सकती हैं हमारे बजट में। और देखिए यहाँ बताया गया है कि इनकम टैक्स में नया स्लैब छः लाख तक नहीं लगेगी कोई टैक्स, और साथ ही साथ एक लाख रुपए कर सकेंगे टैक्स फ्री क्लेम। तो छः लाख पर टैक्स नहीं लगेगा, साथ ही साथ एक लाख रुपए ऊपर हम भी उस पर भी टैक्स क्लेम कर पाएंगे। तो दोस्तों अगर वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक ज़रूर कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए। मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।